Hi everyone, welcome back to my channel. Please like, share and subscribe my channel. आज हम लोग जा रहे हैं nursery, जहाँ पे हम लोग trees खरीद सके। जो flower वाला trees भी है या कोई दूसरा टाइप का भी ट्री trees है जिसमें flower नहीं आते, कुछ इंडोर प्लांट्स है, कुछ आउटडोर प्लांट्स है। और आज मैंने कुछ सीड्स भी लेनी है ताकि मैं अपना घर की garden में वो सीड्स उगा सकूँ। तो यहाँ पे जनरली गर्मी रहता है दुबई में, लेकिन अक्टूबर से फरवरी तक यहाँ पे ठंडा रहता है। तो इसी दौरान आपको जितना पेड़ उगाना है आप उगा सकते हो, क्योंकि ज़्यादातर टाइम पे, गर्मी के टाइम पे यहाँ पे सारा पेड़ नहीं, कुछ कुछ पेड़, जैसे बहुत सारे पेड़ है जो टिक जाते हैं, जो आउटडोर प्लांट्स है, लेकिन ज़्यादातर पेड़ जो है उनको जीवित रखना बहुत ही मुश्किल होता है। जैसे कि नॉर्मल सी बात है, हम लोग तुलसी का पत्ता, तुलसी का प्लांट जो है वो हम लोग पूजा करते हैं, उसमें पानी डालते हैं, तो वो सर्दियों के टाइम पे बहुत अच्छा रहता है। पता नहीं जब गर्मी के टाइम पे वो कुछ ना कुछ होके वो प्लांट मर जाता है। तो वो उस प्लांट को भी अगर गर्मी के टाइम पे भी कंटिन्यू रख सकते हैं तो वो बहुत ही मुश्किल होता है। मैं जनरली रखने की कोशिश करती हूँ इतने साल में, लेकिन मेरा पौधा कभी-कभी मर गया। तो इस बार मैं आज जो मैं जाई गई हूँ वहाँ पे मैं फिर से तुलसी का एक पौधा खरीदूँगी, क्योंकि आ, हमारे घर में आ, हम लोग तो तुलसी का पूजा भी करते हैं। तो ये हम लोग आ गए हैं वाटसन एरिया में, जहाँ पे देखिए बहुत सारा पेड़ का शॉप है। तो बड़े-बड़े trees भी है खजूर के और बहुत सारे, और बहुत सारे अलग-अलग भी स्टोर्स हैं जहाँ पे बहुत कुछ मिलता है, जैसे टब हो गया, garden एक्सेसरीज हो गया, ये सब। तो हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे जैसे इंडिया का भी सिस्टम है कि आ, सामने वाला दुकान में प्राइस ज़्यादा रहता है, थोड़े से अंदर चले जाओ तो प्राइस थोड़ा कम में भी आपको मिल सकता है। यहाँ पे बार्गेन भी बहुत होता है। तो आ, ये सारे जो स्टोर्स है यहाँ पे देखिए कितना सुंदर सुंदर टब्स और ये फाउंटेन वगैरह रखा हुआ है। तो ये सारा garden एरिया की एक्सेसरीज है, ये सब किंतु बहुत ही महंगा है, कुछ सस्ते में कुछ नहीं है दुबई में। Dubai is quite expensive city. तो ये सब में आप ले सकते हो घर के लिए। तो हमने यहाँ से तो नहीं लिया, लेकिन हमने कोई दूसरे शॉप से आ, ऐसा वाला छोटा सा एक तो फाउंटेन ख़रीदा है, जो शायद आप लोगों ने देखा भी होगा मेरे कोई पूजा की वीडियो के अंदर। एक बार हम लोग गणपति के पूजा किए थे तो तब शायद मैंने ऐसा टाइप का एक फाउंटेन मैंने घर में ऑन किया था। तो इतना बड़ा वाला नहीं है मेरे पास, मेरे पास बस छोटा सा ही था। तो ये सारे देखिए यहाँ पे बहुत सारा चीज़ें मिल रहा है और यहाँ पे कुछ फर्नीचर्स भी मिल रहे हैं ये वाले स्टोर में, garden फर्नीचर्स हो गए और ऐसे टाइप का कुछ। तो अच्छा वाला स्टोर था बहुत ही। और ये सारा है इंडोर प्लांट्स और कुछ आउटडोर प्लांट्स भी है। तो हम लोग ये वाला स्टोर से कुछ सीड्स खरीदे।
आ, मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने अपने घर में कैसे कैसे अपना घर का जो garden है वहाँ पे कुछ सीड्स मैंने डाला मिट्टी के ऊपर। यहाँ का सॉइल किंतु डिफरेंट है। तो उसमें मैंने भिंडी का ट्री लगवाया, उसमें मैंने कैप्सिकम का ट्री लगवाया, उसमें मैंने मिर्ची का ट्री लगवाया और उसमें मैंने बीट रूट का भी ट्री लगवाया। और एक सबसे बढ़िया चीज़ है, मैंने उसमें लगवाया एक पुई शाक, जो मालाबार स्पिनच नाम नाम पे भी लोगों को पता होता हो सकता है। तो ये क्वेश्चन है कि यह कहाँ पे मिला मुझे ये पुई शाक?
ऐसे दबाएंगे, ये नीचे गिर जाएगा, पॉटिंग सॉइल इसके साथ रह जाएगा, दूसरे पॉट में डाल वो वो बाहर आ जाएगा एज अ होल, इसमें थोड़ा सा भी नहीं बचेगा।
तो एज ए होल जितना भी है वो बाकी
लेकिन यह है कि थोड़ा इसको ना ऐसे ऐसे कर लें, इस तरह ये भी हिल रहा है, ये पूरे निकल जाएगा, ये प्लांट और पॉटिंग सॉइल समेत ऊपर आ जाएगा, फ्लग समेत। तो फिर दूसरे उसमें शिफ्ट कर दें पॉट।
এটা सही है
इसको भी आप सर यानी कि स्प्लिट कर सकते हैं, प्लांट मल्टी प्लांट से है सारे।
हम्म, वही।
इसको आप एक ब्रांच निकाल के
बट ये स्प्लिट करने के टाइम पे वो रूट वगैरह कटफट नहीं हो जाएगा?
कोई इशू नहीं करता, नहीं इस तरह है कि सिर्फ इसका जो फ्लग है ना ये डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। इसको पानी डाल के ना ये जब थोड़ा नरम हो जाए पॉटिंग सॉइल, फिर इसको निकाल दे, दूसरे में शिफ्ट कर दे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसमें अच्छा अच्छा बहुत सारा है।
बहुत ये सारे मल्टी प्लांट है सारे, इसके और भी नए शूट निकलेंगे, वो एकदम बेस से आता है, जिस तरह स्नेक प्लांट की तरह है ये,
ओके ओके ओके।
हम्म।
उसको भी आप
ये और और कोई अच्छा वाला है?
वो दूसरी तरफ सर देख सकते हैं, काफ़ी सारे अपने जो पसंद है।
ওই ওই সেকেন্ডটা দেখো তো, সেকেন্ডটা আমার ভালো মনে হচ্ছে।
चलो
হুম,
ये तो
रेड है,
एंथोरियम रेड और इसका जामिया, और এটা আমাদের তুলসী গাছ।
ये जामिया है, ये
अच्छा, इसका नाम क्या है?
इसका नाम फाइकस बेंजामिन है,
फाइकस बेंजामिन। और
इसमें अभी तीन है ना, तो अलग कर सकते हैं बाद में, राइट?
हाँ,
बिल्कुल सर। लेकिन ये है कि कंडीशन ये है कि फ्लग डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, ताकि उसके रूट है वो कट ना जाए, पेरेंट्स रूट जो है।
ऐसे ही ऐसे ही।
तो यहाँ पे हम लोगों ने ट्री तो ख़रीद लिया है और ये वाला ट्री के साथ हम लोग एक टब भी ख़रीदे क्योंकि इसको बड़ा वाला टब में इंस्टॉल करना था। तो वो आदमी हम लोगों को टब के साथ वो सॉइल भी दे के ये पेड़ को उसमें एडजस्ट करके फिर पानी वानी डाल के और, और थोड़ा फर्टिलाइज़र डाल के ये हम लोगों को रेडी करके दे रहे हैं। तो कैसे कैसे ये कर रहे हैं देखिए ये सिस्टम। लेकिन हम लोगों ने भी जो छोटा छोटा टब लिया है, कुछ तो ऐसे नॉर्मल टब ही हम लोग रख दिए जैसे ख़रीद के लाए थे, और कुछ हम लोगों ने आ, अच्छा वाला टब ख़रीदा। उसमें ज़्यादातर हम लोगों का इंडोर वाला जो प्लांट्स है वो सारा हम लोग अच्छे वाले टब में ही सेट किए जो घर के अंदर है। लेकिन हाँ, इन सबको अच्छे से मेंटेन करके रखना बहुत ही मुश्किल है। तो और ये सारा पेड़ बहुत ही एक्सपेंसिव भी है, ज़्यादातर इंडोर प्लांट्स प्लांट्स जो है वो भी बहुत ही एक्सपेंसिव है। तो देख लीजिए कैसे कैसे क्या करते हैं ये लोग। और हम लोगों ने, मैंने अपना जो बालकनी में मैंने थोड़ा बहुत पेड़ों का पेड़ लगाया है तो ज़्यादातर हम लोग तो ख़रीद के लाए हैं जो बाहर से मतलब ये वाटसन एरिया से। तो ये हम लोग और और इस बार हम लोगों ने, मैंने कुछ सीड्स भी ख़रीदा। तो उसमें मैंने घर में छोटे छोटे पौधे भी उसमें उग गए। तो वो उसका वीडियो में भी मैं दिखाऊंगी आपको कि कैसे कैसे पौधे उठे। और जो जो मैं लास्ट बोल रहा था कि ये मालाबार स्पिनच कैसे मुझे मिला, उसका पेड़ भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो हम लोग एक दिन ऐसे ही आपने देखा होगा कि हम लोग अपना कार वॉशिंग करवाने के लिए जाते हैं जनरली। तो एक दिन एक पेट्रोल स्टेशन में हम लोग अपना कार वॉशिंग करवा रहे थे तो उसके पीछे में देखा कि बहुत सारा छोटा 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 प्लांट लगा हुआ है। तो वहाँ पे एक बांग्लादेशी भैया थे जो कि तो मैंने उनसे जाके पूछा कि ये क्या है, ये क्या पुंशाक है? तो उन्होंने बोला हाँ। तो पुंशाक का फंडा ये है कि पुंशाक के आइदर सीड्स आपको मिलता है तो आप लगाइए, या तो पुंशाक का जो पेड़ है उसमें थोड़ा सा कट करके लाके भी आप घर में लगा सकते हो। तो मैंने, ये है मेरा घर का garden, ये देखिए। और ये हम लोग करीबन एक दो साल से ही मेंटेन कर रहे हैं ऐसा ऐसा टाइप का। लेकिन इससे पहले भी हम लोगों के पास और भी ज़्यादा पेड़ था, कुछ मर गया, फिर हम लोग दूसरा वाला भी ख़रीदे, ऐसा करके ही चल रहा है। लेकिन फिर भी ये ये सारा पेड़ ऑलमोस्ट एक साल के ऊपर ही है जो अभी ज़िंदा है। और अभी पहले तो छोटा छोटा लाए थे, अभी बड़ा हो गया। तो ये देखिए मैंने अपना घर में ये देखिए पुंशाक जो मालाबार स्पिनच बोलते हैं, ये इसका पौधा लगवाया है जो मैंने पेट्रोल स्टेशन से लाई थी। और ये सारा पेड़ है जो, और ये तुलसी का भी पौधा है, देखिए अभी कितना बड़ा हो गया। तो इसमें flower भी आता है, तो घर में भगवान को पूजा चढ़ाने के लिए भी हम लोग कभी-कभी ये flowers यूज़ कर लेते हैं। तो इसके साथ साथ मैंने जो अपना घर में जो अभी जो सीड्स लगवाए हैं, जिसमें है भिंडी का tree which is called ladies finger. ये देखिए ये अभी छोटा-छोटा बना है, इसको मैं बड़ा वाला टॉप में ट्रांसफ़र करूँगी। और इसमें मैंने कैप्सिकम का भी पेड़ लगवा दिया है और मिर्ची का भी पेड़ लगवा दिया है। एक छोटा सा गेंदे फूल का, एक्चुअली दो लाए थे गेंदे गेंदे का सीड्स, तो उसमें एक वाला ट्री बचा और एक वाला ट्री मर गया। तो ये देखिए येलो कलर का गेंदे का फूल हो गया। और इसमें भी मैंने थोड़ा थोड़ा सीड्स डाला जिसमें छोटा छोटा पेड़ आ गया। ये देखिए एक हैबिस्कस है जिसको हम लोग बंगाली में जवा फूल बोलते हैं। तो उस, उस वो पेड़ में भी कभी-कभी flower आ जाता है। और ये रहा।